नमस्कार सर मेरा नाम राजु है यहाँ पे सारे स्कीम है मुचल फंड के जितने भी स्कीम है वो सारे स्कीम है जो भी एक्यूटी स्कीम है यहाँ पे देखते हैं पिछले एक साल पिछले दो साल पिछले तीन साल पिछले चार साल पांस साल पंदरा साल बीस साल में क्या-क्या return मिला है तो यहां पे देखते हैं कि एव banco का रीटन देखते हैं या दस साल से शुरू करते हैं 13% 17% 15% क्या मतलब इसका एव जया किसले 10 साल में Average return 15% का मतलब है किसी साल 15 दिया हुआ किसी साल मैनस 10 दिया हुआ किसी साल 20 दिया होगा सारे 10 साल के return को जोड़ दीजिए और 10 से भाग दीजिए लगवग 15% आ जाएगा compounding simple ये सब का खेल छोड़ दीए समझाने की दिरिष्टी कोन से बोल रहा हूँ सब को जोड़ के 10 से भाग देंगे 15% आएगा इस तरह से जरनी चलता गया चलता गया और इस तरह से आप देखेंगे मैं ये देखना चाता हूँ कि पिछले 10 साल में average return क्या है average return के रूप में चेक करेंगे हैं यहाँ पे सारे स्कीम है एक्यूटी के जितने भी स्कीम है वो सारे स्कीम है average return यहाँ 16.94 ठीक उसी तरह दूसरे कॉलम में देखते हैं 15.86 का average return हुआ है 13% किसे ने दिया किसे ने चाउदे दिया एने एने का क्या मतलब है यह जो fund है यह पिछले 13 साल से 12 से शुरूई नहीं हुआ था तो वहाँ पे एने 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 है जहाँ पे भी एने एने है इसका मतलब यह नहीं कि यह company डूब गया दिवालिया आओ गया भाग गया पैसा लेके भाग गया इसा नहीं है वह कम्पनी ने शुरू हुआ था वहा तक करते हैं टो यहां पर एब्रेज रिफ्टन देखते हैं जो मिए एट तेरे 10.12 रिटंड मिला है 20% भी किसी ने दिया, किसी ने 17 दिया, किसी ने 14 दिया, किसी ने 11 भी दिया, 12 भी दिया तो average यहाँ पर check करते हैं कि सारे fund मिला के उसका average क्या रहा होगा माल वो किसी को 10 जडर लगाना है, वो सारे fund में थोड़े थोड़े करके लगा दिये तो average पिछले 15 साल में क्या मिला होगा 14.82 मिला है जबकि 20 साल में return चेक करेंगे 17.82 मिला है यह आज तक का इतियास है आज से 15 साल पहले क्या return मिला उसका average सारे mutual fund में पैसा लगाया एक भी छोड़ा नहीं सब में लगाया खराब अच्छा सब में लगाया तो पिछले 15 साल में 14.82 का return मिला जबकि 20 साल में 17.02 का return मिला अब mathematical calculation करते हैं कि 17% 15% के rate से क्या पैसा बन सकता है यहाँ पे देख रहे हैं 17.02, 14.82, 15.86 तो मैं यहाँ पे मानता हूँ 14, 15, 16, 17 करके देखते हैं कि पिछले 20 साल में जो हुआ है यहाँ इस्तार S.I.P. के calculator में गए S.I.P. को touch किया और यहाँ पे लिखते हैं 15,000 पे पर मन्त पहले से लिखा हुआ है 15 साल लिखा हुआ है और यहाँ पे 15% के rate से 14% जो दिखा रहा था हूँ आपे 14% के rate से 27 लाग जमा हुआ हुआ है यहाँ पे 20 साल लिखते हैं तो जमा करते हैं 15,000 के दर से आने वाले 20 साल में जो पिछले 20 साल में रिटन दिया वही मानू अतना ही मानू 17% मानू 36,000,000 रुपया जमा करते हैं और वेली होता है 3,000,000,000 रुपया क्या यह guarantee है बिल्कुल guarantee नहीं है राजु नाम का लड़का यह कभी नहीं काता है कि मुचल फंड में आपको 2% भी guarantee मिलेगा 12, 13, 14, 15 तो छोड़ दिजिए चार पार मानू बम गिर जाएगा कुछ नहीं मिलेगा हाथ में सब बिल्डिंग, जमीन, प्लॉट, फ्लेट सब खतम हो जाएगा मुचल फंड में खतम हो जाएगा लेकिन यह धर्ती, यह काइनात ऐसे ही चलता रहा तो आपको इस तरह का return दिख सकता है सारे लोग जिंदा रहेंगे, कोई लोग मरेंगे नहीं अब सारे लोग अगर मरने लगेंगे तो मुचल फंड में पैसा बना के भी क्या करेंगे तो इस तरह से देखा जाए पिछले 20 साल में जो हुआ वही मानू की आगे भी हो यह धरती ऐसे ही चलता रहे ऐसे गूमता रहे तो इस तरह से 36 लाग जमा करेंगे 3 क्रोड 3 लाग बन सकता है अच्छा चलो ना इतना बने मैं 12 ही जोडता हूँ फ्योचर में 12 ही return मिले 36 लाग जमा होगा 1 क्रोड 49 लाग बनता है जिसके हाथ में 12 क्रोड रहा जाएगा न वह भी financial freedom को पार लेंगे 10 जमीन 10 प्लोट हो जाए आपको आपको वह financial freedom का confidence नहीं दे सकता है यदि किसी की पास एक क्रोड डेल क्रोड दो क्रोड रुपया है तो यह पैसा आपको financial freedom का confidence दे सकता है आपको इसी तरह mutual fund के बारे में और कुछ जानना है तो मेरे कुछ और वीडियो को देखिए आपको online mutual fund में invest करना है लिंक में जाके आप mutual fund का account open करने के बाद हमसे जूर सकते हैं वीडियो चल लगे तो like and share जरूर करें Thank you so much